Welcome दोस्तों, हमारा channel आओ सीखो कुछ में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आप अपना Abha card download करना चाहते हैं तो आप अपने आधार कार्ड से के मदद से किस तरह से अपना Abha card download कर सकते हो, वो भी ऑनलाइन अपने मोबाइल के थ्रू, वो आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे। इससे पहले मैं आपको यह बात बता देना चाहता हूँ कि आप अपने Abha card अपने आधार कार्ड से ही बनाए होंगे तो ही आप Download कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के क्रोम या अपने सिस्टम के क्रोम में आ जाइएगा। आने के बाद यहाँ पे Abha card लिख के आप सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह का पेज ओपन होगा जिसमें आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आभा नंबर का, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह का आपका एक पेज ओपन होगा जो आपके मोबाइल की स्क्रीन में दिख रहा है। वो आपने मोबाइल में ओपन कर रहे होंगे तो आप इसे डेस्कटॉप सेट में कर लीजिएगा। मैं डेस्कटॉप सेट में करके रखा हूँ दोस्तों। उसके बाद नीचे साइड में आपको स्लाइड करके आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे आपको क्रिएट आभा नंबर का ऑप्शन मिलेगा, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह का एक पेज ओपन होगा जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। उसमें से एक आपको ऑप्शन मिलेगा यूजिंग आधार, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर देना पड़ेगा, तो जो आपका आधार नंबर होगा वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों, आपको नीचे साइड में आ जाना है स्लाइड करके। उसके बाद यहाँ पे I agree में टिक मार्किंग करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा है, इस क्वेश्चन का आपको यहाँ पे आंसर दे देना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं इस क्वेश्चन का आंसर दे देता हूँ। उसके बाद नीचे साइड में यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आपको बताएगा, पूछ रहा है, तो इसे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होंगे उसमें एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेरा ओटीपी आ चुका है, मैं यहाँ पे अपना ओटीपी डाल दे रहा हूँ। उसके बाद नीचे साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका इस तरह का पेज ओपन होगा जिसमें आपका Abha card यहाँ पे आपका शो कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका नेम दिख रहा है, आभा नंबर दिख रहा है, आभा एड्रेस दिख रहा है, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका मोबाइल नंबर, मतलब आपका यहाँ पे सारा डिटेल करेगा जो शो करेगा जो आपके Abha card में रजिस्टर है। उसके बाद नीचे साइड में आपको आभा Download का ऑप्शन मिल रहा है। तो देखिए दोस्तों Download Abha number card का ऑप्शन आपको मिला, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको Download अगेन का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो इसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यह डॉक्यूमेंट्स आपका Download हो चुका है। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक कर देना है और Download में क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा Abha card या Download हो चुका है, जिसमें आपका सारा डिटेल शो कर रहा है। इसे आप प्रिंट करके निकाल भी सकते हैं और इसे यूज कर सकते हैं।